हेलो गाइस, कैसे हो आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे, मज़े ले रहे होंगे भाई बिल्कुल फुल। यहाँ पर क्लास ट्वेल्थ के एग्ज़ाम कैंसिल हो गए, रिजल्ट आ जाएगा, अब और क्या चाहिए। बट गाइस कुछ यहाँ पर जो स्टूडेंट हैं उनको एग्ज़ाम्स देने हैं, क्योंकि वो अपने रिजल्ट से यहाँ पर सेटिस्फाई नहीं होंगे, तो उनके लिए एक बहुत बड़ी अपडेट है आज की वीडियो में। तो चलिए गाइस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। उससे पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो भाई कर लीजिए। तो गाइज़ यहाँ पर मैं बात करता हूँ कि देखिए क्लास ट्वेल्थ के जो एग्ज़ाम्स थे वो कैंसिल हो चुके हैं, रिजल्ट थर्टी फर्स्ट जुलाई तक आ जाएगा। लेकिन जिनको एग्ज़ाम देना है उनको लेकर एक बड़ी अपडेट आ रही है। तो चलिए गाइज़ मैं आपको दिखाता हूँ डायरेक्ट अपडेट। सो गाइज़ यहाँ पर आप देख सकते हो सीबीएसई बोर्ड 2021 अगस्त में होंगी असंतुष्ट छात्रों की परीक्षाएं, सुप्रीम कोर्ट में हलफनामा दायर। यानी कि गाइज़ सबसे बड़ी अपडेट यहाँ पर आप देख पा रहे हो, अगस्त में होंगे भाई आपके एग्ज़ाम्स, जो भी यहाँ पर अपने रिजल्ट से सेटिस्फाई नहीं होंगे उनके हलफनामा भी दायर हो चुका है सुप्रीम कोर्ट में। ठीक है, पूरी अपडेट क्या है देखिए, परिणाम 31 जुलाई तक घोषित कर दिए जाएंगे। मूल्यांकन और रिजल्ट से असंतुष्ट छात्रों को मध्य अगस्त से सितंबर के बीच परीक्षाओं में भाग लेने का मौका दिया जाएगा। यानी कि आपके यहाँ पर जो रिजल्ट वगैरह आएंगे उनसे अगर आप सेटिस्फाई नहीं हैं तो भाई आप एग्ज़ाम दे सकते हो। आपके एग्ज़ाम अगस्त के मध्य यानी कि मिड ऑफ अगस्त से लेकर स्टार्टिंग ऑफ सितंबर तक चलने वाले हैं। ठीक है, चलिए गाइज अब आगे देखते हैं अपडेट। सुप्रीम कोर्ट में सोमवार को यानी कि आज, क्योंकि आज ही है सोमवार, सुप्रीम कोर्ट में सोमवार को बोर्ड परीक्षाओं और मूल्यांकन संबंधी याचिकाओं पर सुनवाई के दौरान सीबीएसई बोर्ड ने बारहवीं की वैकल्पिक परीक्षा, अब इसे वैकल्पिक परीक्षा क्यों बोला जा रहा है वो तो पता है ना आपको, ऑप्शनल एग्ज़ाम्स, वो इसलिए क्योंकि भाई अगर किसी को यहाँ पर एग्ज़ाम्स में जो यहाँ पर रिजल्ट आएगा अब की बार उनसे वो सेटिस्फाई नहीं होंगे तो उन्हें एक ऑप्शन मिलेगा एग्ज़ाम देने का, इसीलिए इसको ऑप्शनल एग्ज़ाम बोला जा रहा है। ठीक है, वैकल्पिक परीक्षा अगस्त सितंबर में कराने की बात कही है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो सीबीएसई बोर्ड ने साफ कह दिया है कि भाई हम अपने जो ऑप्शनल एग्ज़ाम हैं वो अगस्त या फिर कहीं की सितंबर में कंप्लीट करवाएंगे। यानी कि अगस्त के यहाँ पर जो मिड होता है यानी कि पंद्रह सोलह अगस्त से स्टार्ट करके सितंबर के फर्स्ट वीक तक चल सकते हैं। ठीक है, सो गाइस सबसे बड़ी अपडेट यहाँ पर आप देख सकते हो। आगे देखिए, सीबीएसई बोर्ड ने कहा कि हम पूर्व घोषित मूल्यांकन नीति से रिजल्ट तैयार कर रहे हैं, परिणाम इकतीस जुलाई तक घोषित कर दिए जाएंगे, मूल्यांकन और रिजल्ट से, हाँ यार आगे वही बात लिखी है सारी। तो गाइस मैंने यहाँ पर आपको बता दिया है भाई, जो भी एग्ज़ाम देना चाहते हैं वो अपनी तैयारी कर दीजिए स्टार्ट, क्योंकि आप लोगों के ऑप्शनल एग्ज़ाम यानी कि जो एग्ज़ाम आप देना चाहते हो अगर आप रिजल्ट से असंतुष्ट हो या फिर इस फॉर्मूले से जो सीबीएसई का आया है उससे असंतुष्ट हो तो आप एग्ज़ाम दे सकते हो। आपके एग्ज़ाम हैं वो अगस्त मिड से लेकर सितंबर स्टार्टिंग में करवाए जाएंगे। सो I hope guys आपको वीडियो अच्छी लगी हो। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।